हेलो फ्रेंड्स, स्वागत है आप सभी का नए वीडियो में। और आज की वीडियो में मैं आपको बताने वाला हूं कि आप अपने मोबाइल के द्वारा पता कर सकते हैं कि आपके आधार कार्ड में कौन सा मोबाइल नंबर आपने लगाया हुआ था। क्योंकि बहुत सारे लोग बहुत साल पहले, बहुत वर्ष पहले आधार कार्ड बनवाते हैं तो उन्हें पता भी नहीं रहता है कि हमारे आधार कार्ड में हमने कौन सा मोबाइल नंबर ऐड करवाया है। तो मोबाइल नंबर पता लगाने के लिए मैं आपको मोबाइल के द्वारा तरीका बताने वाला हूं। तो इस तरीके को आप फॉलो कीजिएगा तो आप ज़रूर कामयाब होगा होइएगा। तो चलिए फ्रेंड्स, वीडियो करते हैं स्टार्ट। तो इसके लिए सिंपली जाना होगा आपको गूगल क्रोम ब्राउज़र में, और गूगल क्रोम ब्राउज़र में आप ओपन कर लीजिएगा गूगल क्रोम ब्राउज़र, और यहाँ पे आप अपना इंटरनेट ऑन कर लीजिएगा। और यहाँ पे आपको सर्च टाइप का एक ऑप्शन मिल जाएगा, तो आप इसी सर्च में आपको लिखना है U I D A I. तो हम यहाँ पे लिखते हैं U I D A I. तो आपको सिंपली सर्च कर देना U I D A I, और सर्च कर देने के बाद कुछ इस प्रकार से इंटरफेस नज़र आएगा। यहाँ पे आपको फर्स्ट वाली वेबसाइट को ओपन कर लेना है, पहली वेबसाइट को, और ओपन होते समय कुछ इस प्रकार का इंटरफेस नज़र आएगा। तो थोड़ा सा वेट कीजिए। यहाँ पे ये भारत सरकार की ऑफिशियल वेबसाइट है, और यहाँ पे दोस्तों आपको यहाँ पे कुछ इस प्रकार का इंटरफेस नज़र आएगा। यहाँ पे दोस्तों आपको थोड़ा सा नीचे आना होगा, और यहाँ पे दोस्तों दिख रहा है आधार सेवाएं। यहाँ पे मैं आपको दिखा देता हूँ, आधार सेवाएं ये दिख रहा है, आधार सेवाएं। और यहाँ पे आपको एक ऑप्शन मिलेगा आधार संख्या सत्यापन। यहाँ पे देख सकते हैं आधार आधार संख्या सत्यापन करें। मैं आपको फिर से दिखाता हूँ, यहाँ पे देख सकते हैं आधार संख्या सत्यापन करें। तो सिंपली इसी पे आपको क्लिक करना है। तो चलिए हम इस पे क्लिक करते हैं। जैसे आप इस पे क्लिक करेंगे तो कुछ इस प्रकार का इंटरफेस नज़र आएगा। अब यहाँ पे ध्यान देना है दोस्तों, मैं आपको जो भी बताने वाला हूँ, यहाँ पे देखिए, यहाँ पे ध्यान दीजिए, यहाँ पे इंटर जा twelve digit number Aadhaar number, मतलब कि यहाँ पे अपना आधार नंबर देना है। ये जो कॉलम आपका दिख रहा है यहाँ पे आधार नंबर देना है, और ये जो कॉलम दिख रहा है आपको यहाँ पे क्या करना है, यहाँ पे ये जो कैप्चर कोड दिख रहा है इसे आपको डालना है। अगर आपको कैप्चर कोड नहीं समझ में आ रहा है तो यहाँ पे इस सर्कल पे क्लिक करके आप इस पे क्लिक करेंगे तो आपका कैप्चर कोड जो है बदल जाएगा। तो चलिए हम इस पे क्लिक करते हैं। यहाँ पे देख सकते हैं हमारा कैप्चर कोड बदल के दिया जाता है अगर आपको समझ में नहीं आता है तो। सिंपली हम यहाँ पे फर्स्ट कॉलम में डाल लेते हैं अपना आधार नंबर, और यहाँ पे ये कैप्चर कोड डाल लेते हैं, और उसके बाद प्रोसेस टू वेरीफाई पे क्लिक कर देते हैं। तो चलिए हम फटाफट से ये सभी स्टेप पूरे कर लेते हैं। तो ये सभी स्टेप पूरे करने के लिए हम यहाँ पे अपना आधार नंबर पहले तो डालते हैं।
तो फ्रेंड्स देख सकते हैं यहाँ पे हमने सभी जो स्टेप है वो भर लिया है। यहाँ पे मैं आपको आधार नंबर अपना नहीं दिखा सकता क्योंकि ये पर्सनल चीज़ होता है। और मैं यहाँ पे सिंपली आपको क्या करना होगा, अब यहाँ पे प्रोसेस टू वेरीफाई पे क्लिक कर देना होगा। तो चलिए हम इस पर क्लिक करते हैं। और जैसे आप प्रोसेस टू वेरीफाई पे क्लिक करेंगे तो आपका पेज जो है रीलोड होगा। और देख सकते हैं यहाँ पे सक्सेसफुली हमारा जो आधार नंबर निकल के यहाँ पे देख सकते हैं सक्सेसफुली यहाँ पे हमारा जो आधार कार्ड वेरिफिकेशन कंप्लीटेड यहाँ पे ऊपर लिखा हुआ दिख रहा है, आधार कार्ड वेरिफिकेशन कंप्लीटेड। यहाँ पे आपका आधार नंबर दिखाया जा रहा है जो कि मैं आपको नहीं दिखा सकता, मैंने ब्लर किया हुआ है। और यहाँ पे देख सकते हैं जेंडर क्या है आपका, मेल है, और स्टेट कहाँ है, उत्तर प्रदेश है। और यहाँ पे मोबाइल नंबर की जगह पे यहाँ पे दोस्तों देख सकते हैं पहले के जो है सात अक्षर जो है छिपाए गए हैं और तीन अक्षर आपको दिखाए जा रहे हैं क्योंकि पूरा नंबर नहीं दिखाया जाता है। यहाँ पे यहाँ पे देख सकते हैं केवल सेवन फाइव एट दिखाया जा रहा है। मतलब आप अपने घर में चेक कर लीजिए कि आपके कौन से नंबर में सेवन फाइव एट आता है लास्ट में, तो वही नंबर आपका ऐड होगा। यहाँ पे पूरा नंबर नहीं दिखाया जाता है क्योंकि ये प्राइवेट चीज़ होती है, यहाँ पे पूरा नंबर नहीं दिखाया जाता है। तो आप चेक कर लीजिएगा कि आपके घर में कोई ऐसा नंबर है जिसके लास्ट में इतना नंबर आ रहा है क्या, तो अगर होगा तो आप ध्यान दीजिएगा, तो वही आपका नंबर लगा होगा आधार कार्ड में। तो सभी जो स्टेप था वही हमने आपको बता दिया है। अगर दोस्तों समझ में नहीं आया है तो प्लीज़ मुझे कमेंट करके बता देना, मैं इस पर नया वीडियो बना दूंगा आप लोगों के लिए। तो मिलते हैं किसी नए वीडियो के साथ, तब तक के लिए धन्यवाद दोस्तों, आप अपना ख्याल रखिएगा।